हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गुणा अर्थात multiplication सीखेंगे और multiplication को बहुत ज़्यादा सिंपल तरीका से सीखा जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ एक अंक का पहले आपको multiplication अर्थात गुणा समझाएंगे, फिर इसके बाद दो अंक का भी देखेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको छप्पन में दो से multiplication अर्थात गुणा करना है, कैसे करेंगे? तो इसमें क्या होता है कि दो का जब छः में गुणा करना है तो क्या करेंगे, दो का छः बार पहाड़ा पढ़ेंगे। जब दो का छः बार पहाड़ा पढ़ेंगे तो दो छः का बारह होगा। देखिए फ्रेंड्स कितना हो रहा है आपका, यहाँ पे बारह होगा, ठीक है। बारह जो इकाई का स्थान होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे इसको यहाँ पे लिखते हैं और जो यहाँ पे बचता है यही आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, हासिल होगा। तो याद रखिएगा आपका हासिल कितना है, एक है, ठीक है। चलिए अब दो का पाँच बार पहाड़ा पढ़ना है, दो का जब पाँच बार पहाड़ा पढ़ेंगे तो कितना होगा, दो पच्चे दस होगा। दस में एक हासिल जोड़ेंगे फ्रेंड्स कितना होगा, दस, और एक हासिल जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, ग्यारह होगा। ये ग्यारह जो हो रहा है यहाँ पर लास्ट में जब और कोई संख्या नहीं रहता तो पूरी का पूरा संख्या यहाँ पर उतारते थे, ग्यारह यहाँ पे उतार लीजिए। यही फ्रेंड्स क्या होगा, एक अंक का गुणा होगा। चलिए अब चार का गुणा करके बताते हैं, चार का गुणा कैसे कर सकते हैं। देखिए चार का जब पाँच सौ सड़सठ में गुणा करना है तो चार का पहले सात बार पहाड़ा पढ़ना पड़ेगा, तो चार सत्ते अट्ठाईस होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अट्ठाईस हो रहा है तो जो इकाई के स्थान पे होता है फ्रेंड्स यहाँ पे लिखते हैं, और इसके बगल में जो होता है इस साइड दहाई के स्थान पे हमेशा हासिल होता है, तो हासिल कितना हो गया फ्रेंड्स, दो हो गया। याद रखिएगा दो हासिल है। अब चार का गुणा छः में करना है तो चार का पहले पहाड़ा छः बार पढ़ेंगे तो कितना होगा, चार छक्का चौबीस, चौबीस और दो हासिल है फ्रेंड्स, तो कितना होगा, चौबीस दो छब्बीस होगा, छब्बीस हो गया। इकाई के स्थान पे कितना है छः, यहाँ पे कितना लिखेंगे फ्रेंड्स, छः लिखेंगे, तो आपका हासिल कितना बचा, दो। यहाँ भी याद रखिएगा दो हासिल है। चार का पहाड़ा पाँच, पाँच बार पढ़ना है तो चार का जब पाँच बार पहाड़ा पढ़ेंगे तो चार पच्चीस बीस होगा, बीस और दो हासिल कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, बाईस। तो बाईस जो हो रहा है फ्रेंड्स यहाँ कहाँ पे लिखेंगे, लास्ट में देखिए इसके आगे और कोई मतलब किसी संख्या में गुणा नहीं करना है, तो यहाँ बाईस का बाईस पूरा उतारेंगे। तो फ्रेंड्स यही आपका क्या हो जाएगा, एक अंक का गुणा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, दो अंक का गुणा देखते हैं। ये आपके सामने क्वेश्चन है, इसमें गुणा करना है दो अंक का। देखिए गुणा कैसे करेंगे, बहुत ज़्यादा सिंपल तरीका से करेंगे फ्रेंड्स। देखिए पहले इसे दो का गुणा कीजिए, जब दो का दो बार पहाड़ा पढ़ेंगे कितना होगा फ्रेंड्स, दो का जब दो बार पहाड़ा पढ़ेंगे दो दूना के चार होगा। दो का एक बार जब टेबल पढ़ेंगे तो दो एक एम दो होगा। दो का छः बार पहाड़ा पढ़ेंगे तो कितना होगा, दो छक्का बारह होगा। यहाँ भी ध्यान दीजिएगा, इकाई के स्थान पर कितना है, दो है तो दो लिखेंगे और इसके बगल में जो संख्या होता है हमेशा हासिल होता है फ्रेंड्स, तो एक हासिल है, इसे आप याद रखिएगा। देखिए दो का पाँच बार टेबल पढ़ेंगे तो कितना होगा, दो पाँचे दस होगा, दस और एक के हासिल है तो कितना हो जाएगा आपका दस एक ग्यारह होगा। देखिए इसके आगे अब किसी संख्या में गुणा नहीं करना है आपको, तो ये पूरा ग्यारह का ग्यारह यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, ग्यारह लिख लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, जब अगला अंक का गुणा करना होता है तो यहीं पे ध्यान देना होता है कि कैसे करते हैं। देखिए तीन का गुणा दो में होगा, तीन का जब दो बार पहाड़ा पढ़ेंगे तो कितना होगा, तीन दूना के छः। अब इस छः को लिखेंगे कहाँ पे फ्रेंड्स, तो देखिए जब तीन का इसके एकदम जस्ट नीचे लिखेंगे, यानी कि यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे तो छः यहाँ पे लिखेंगे। बस यही चीज़ आपको बस समझाना था कि जब तीन का जब दो अंक का गुणा होता है तो उस संख्या को लिखना कहाँ से होता है, उसी संख्या के एकदम नीचे से जस्ट नीचे से लिखना स्टार्ट करते हैं। देखिए तीन का दो बार पढ़ा पढ़ेंगे तीन दूना का छः होगा, यहाँ पे लिख लीजिए। तीन का एक बार पढ़ेंगे तो कितना होगा, तीन एक तीन होगा, यहाँ पे लिखिए। तीन का छः बार टेबल पढ़ेंगे तीन छः अट्ठारह, ठीक है, अट्ठारह में इकाई का स्थान आठ है तो यहाँ पे आठ लिखेंगे। यहाँ पे एक हासिल हो गया फ्रेंड्स आपका। तीन का पाँच बार टेबल पढ़ेंगे तो तीन पाँच पंद्रह होगा, पंद्रह में एक हासिल जोड़ेंगे तो सोलह हो जाएगा। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, पूरा सोलह उतारेंगे। अब क्या करते हैं फ्रेंड्स, इसको जोड़िए। देखिए चार के नीचे कोई संख्या नहीं है तो ये चार होगा। दो में जब छः छः जोड़ेंगे तो कितना होगा, छः दो आठ होगा। दो में तीन जोड़ेंगे तो कितना होगा, तीन दो पाँच होगा। आठ में एक जोड़ेंगे तो कितना होगा, नौ होगा, नौ उतार लीजिए। एक में छः जोड़ेंगे तो कितना होगा, सात होगा। यहाँ पे एक है तो एक उतार लीजिए। फ्रेंड्स यही दो अंक का आपका क्या हो जाएगा, गुणा होगा और यही आपका आंसर होगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।